नमस्कार, स्वागत है आप सभी का UPSSSC mukhya sevika bharti में revised answer key अब तक आ जानी चाहिए थी और नेक्स्ट मंथ में हम लोग रिजल्ट की उम्मीद कर रहे थे और जिस तरह से आपकी भर्ती पर काम चल रहा था उसको देखते हुए यही अपडेट आप सभी के लिए हमने दी थी और यही चीज़ें होने की संभावना अभी भी है। हम लोग देखिए बहुत तरह की चीज़ें आपको सुनने को मिलेंगी, बहुत तरह के अपडेट आपको देखने को मिलेगा कि ओ एम आर सीट की स्कैनिंग हो चुकी है या फिर इतनी कट ऑफ जाने वाली है या फिर जो ज़्यादा गलत प्रश्न किए होंगे तो आपको मेरिट में प्रेफरेंस नहीं मिलेगा। इस तरह की भी चीज़ें आपको कहीं से सुनने को मिला होगा क्योंकि ये सारी बातें आप लोग पूछते हैं। सबसे पहले चीज़ देखिए, यहाँ पर आपने कितने गलत प्रश्न किए हैं यानी कितने प्रश्न आपके नेगेटिव मार्किंग में चले गए, उससे आपकी मेरिट पर कोई मतलब नहीं होता है। ओवरऑल कितने आपके नेट आपके मार्क्स बन रहे हैं सिर्फ उससे मतलब होता है। मान लीजिए आपके सिक्सटी मार्क हैं और आपने टोटल अस्सी क्वेश्चन किया था, कुछ क्वेश्चन गलत हो गए, बाकी क्वेश्चन जो सही थे उसमें से नेगेटिव मार्किंग हटाने के बाद आपके सिक्सटी क्वेश्चन बचे। मान लीजिए आपने नाइन्टी क्वेश्चन किया था और आपके भी सिक्सटी मार्क्स ही बन रहे हैं, नेगेटिव मार्किंग आपके कुछ ज़्यादा हो गए थे वह नेगेटिव मार्किंग वाले प्रश्न, तो यहाँ पर इससे फ़र्क ये नहीं पड़ता कि आपने कितने प्रश्न अटेम्प्ट किया है, कितने प्रश्न आपने गलत किया है, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। ओवरऑल आपके नेट कितने मार्क्स बन रहे होते हैं, मेरिट आपकी उसी से निर्धारित होती है, मेरिट उसी से बनती है। नोटिफिकेशन में जो अधिमानी अर्हता दिया गया रहता है, अगर अधिमानी अर्हता आपके पास होती है तो उसके आधार पर आपको, अगर आप किसी के साथ मेरिट में समान आते हैं तो तब आपको वहाँ पर प्रेफरेंस मिलता है। वो भी ऐसे नहीं मिलता है, अगर आप किसी के साथ मेरिट में समान आते हैं तब आपको प्रेफरेंस मिलता है। लेकिन यहाँ पर आपने कितने प्रश्न करेक्ट किए हैं, कितने प्रश्न आपके नेगेटिव मार्किंग में चले गए हैं, उससे कोई मतलब नहीं है, डजेंट मैटर। यहाँ पर सिर्फ ये देखा जाता है कि आपके ओवरऑल कितने मार्क्स बन रहे हैं। सेकेंड चीज़ देखिए, अभी फ़िलहाल में आपकी भर्ती पर कोई काम नहीं चल रहा है, तो जो भी चीज़ें कहीं से भी अनुमान से बताई जाती है उनको बताने दीजिए, चाहे स्कैनिंग को लेकर के या फिर कट ऑफ को लेकर के, या फिर रिजल्ट में बहुत देरी होगी या रिजल्ट अभी नहीं आने वाला है, ये सब चीज़ें कहाँ से पता चल रही हैं उनको। तो ऐसा कुछ भी नहीं होता है। अगर हम लोग कोशिश करते रहेंगे लगातार, सब कुछ आपकी भर्ती में पॉजिटिव सकारात्मक आगे होने वाला है। कुछ भर्तियों में देरी हो रही है, मैं मानता हूँ इस चीज़ को, और आप लोग भी देखते होंगे कि UPSSSC की भर्तियों में देरी हो जाती है, लेकिन आपकी भर्ती पुरानी भर्ती है। पेट दो हज़ार इक्कीस से ए एन एम की भर्ती थी, लेखपाल की भर्ती है, आपकी भर्ती है, लेखपाल की भर्ती जल्दी ही पूरे होने वाली है। आपकी भर्ती भी पी ई टी दो हज़ार इक्कीस से है। अगर हम लोग कोशिश कर लेंगे आपकी भर्ती लोकसभा चुनाव से पहले पहले पूरी होनी ही होनी है। बाकी किनको क्या बताना है बताने दीजिए, आप लोग थोड़ा सा इग्नोर किया करें। चार दिसंबर को आयोग जाना है, जितने अधिक से अधिक लोग आप जा पाए, हमें जा कर के सिर्फ और सिर्फ सचिव सर से निवेदन करना है कि सर हमारी रिजल्ट की जो भी प्रोसेस उसको जल्दी कंप्लीट किया जाए। संशोधित आंसर की अगर तब तक आ जाती है तो ठीक, अगर नहीं आ पाते तो संशोधित आंसर की के लिए भी हम लोग रिक्वेस्ट करेंगे। आपका रिजल्ट दिसंबर से जनवरी में नहीं जाना चाहिए। एक बार अगर दिसंबर से जनवरी हुआ तो फिर आगे देरी होती चली जाएगी, उसके बाद फिर लोकसभा चुनाव से पहले भर्ती पूरी हो पाना मुश्किल हो जाएगा। और अभी भी चांस है कि इसी वीक में आपको आपके revised answer key देखने को मिल जाए, लेकिन बिल्कुल यहाँ पर कंफर्म नहीं है।
हमने दो दिन पहले आप सभी से कहा था कि जो भी अपडेट मिलेगी आयोग खुलने दीजिए। ट्यूसडे को हमने कहा था कि आप सभी को बताएंगे, लेकिन जब कंफर्म जानकारी नहीं मिल सकी तो कोई भी चीज़ें अनुमान से बताना अच्छा नहीं लगता है, इसीलिए हमने पिछले दो दिन से आपको कोई भी अपडेट नहीं दी थी। लेकिन अभी भी आपको यहाँ पर या हमें यहाँ पर उम्मीद नहीं छोड़ना है। आयोग है, कई भर्तियों पर काम होता रहता है। आयोग में कुछ भर्तियों पर हो सकता है कभी-कभी देरी हो जाती है, कभी-कभी कुछ भर्तियों को लेकर के प्रोसेस में या जो कुछ भी प्रक्रिया होती है उसको छोड़ करके आयोग दूसरी भर्तियों पर कार्य कर रहे होते हैं। लेकिन अगर उस भर्ती के अभ्यर्थी लगातार कोशिश करते रहते हैं, निवेदन करते रहते हैं, सचिव सर से मिलते रहते हैं बीच-बीच में, तो फिर निश्चित रूप से उस भर्ती पर भी काम होता है। बस यही कार्य हमें अपनी भर्ती को लेकर के करना है। अगर आप सभी कहीं से कुछ भी सुन करके अगर आप सभी खुद ही मान करके बैठ जाएंगे कि नहीं दिसंबर में रिजल्ट नहीं आएगा, या फिर मतलब इवन आप देखेंगे जनवरी या, या मतलब फरवरी में रिजल्ट आएगा, इस तरह की भी बातें चल रही हैं। अब ये चीज़ें उनको किसने बताया, हमें तो नहीं पता है। आयोग में ऐसा तो नहीं बता सकते हैं कि आपका रिजल्ट हम फरवरी में देंगे। आयोग में कोशिश ये होती है सचिव सर की कि हर भर्ती को हम जितनी जल्दी हो सके पूरी कर लें। दिसंबर में कुछ भर्तियों के नोटिफिकेशन भी आने हैं, कुछ और भी भर्तियों की आगे की प्रोसेस होगी, जैसे रिजल्ट आना है, बीडीओ का रिजल्ट है, जूनियर असिस्टेंट बारह सौ बासठ का रिजल्ट है, लेकिन सबसे पहले प्रेफरेंस में आपका रिजल्ट है। हालांकि आपके रिजल्ट में अभी तक संशोधित आंसर की नहीं आई है, बाकी जगह संशोधित आंसर की आ चुकी है। संशोधित आंसर की आयोग जब चाहेंगे तब जारी कर देंगे। चार दिसंबर को आयोग चलना है, हमें सिर्फ और सिर्फ निवेदन करना है। अगर कोई विरोध करते हैं उनको करने दीजिए, उनका उनके अपने विचार हो सकते हैं, बट अपनी भर्ती को लेकर के कोशिश करना कोई गलत बात नहीं है। अपनी भर्ती को लेकर के हम सचिव सर से दो चार लोग जाकर के मिल नहीं सकते हैं। हमारी जो भी संख्या रहेगी हम लोग बाहर खड़े रहेंगे अपना शांतिपूर्वक अच्छे से। बाकी दो चार कैंडिडेट, दो चार बहनें आप लोग जाकर के सचिव सर से मिल लेंगे। चार दिसंबर के लिए आप सभी तैयार रहिएगा। जो भी कम से कम लखनऊ ज़िले के हों या फिर लखनऊ के आसपास के ज़िले के हों, उन्नाव है, हरदोई है, कानपुर है, अमेठी है, रायबरेली है, रायबरेली थोड़ा दूर भी पड़ेगा, सीतापुर है, जो भी आसपास के ज़िले हैं, तो आप लोग प्लीज़ सपोर्ट करिएगा इस मुहिम में। और पूरी उम्मीद है कि चार दिसंबर से पहले पहले ही आप सभी के लिए कुछ न कुछ गुड न्यूज़ मिल जाए और उसके बाद फिर आपकी रिजल्ट को लेकर के जल्दी ही प्रोसेस देखने को मिले और दिसंबर लास्ट तक भी आपका रिजल्ट आ जाए, लेकिन दिसंबर में ही आपका रिजल्ट आए। बस हम लोग ये मांग करेंगे सचिव सर से कि सर जल्द से जल्द हम हम लोगों का रिजल्ट देने की कृपा करें। तब तक आप सभी अपना ध्यान रखिए और आगे की जो भी सही और ऑथेंटिक जानकारी मिलेगी समय समय पर आप सभी को उसकी अपडेट देते रहेंगे। टेलीग्राम ग्रुप या व्हाट्सएप ग्रुप से आप न जुड़े हो तो जुड़ जाइएगा। ग्रुप्स के लिंक आपको कमेंट में पिन करके दिए रहते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको मिल जाएंगे। और अगर आप किसी अन्य भर्ती की भी तैयारी कर रहे होंगे तो आप उन भर्तियों पर भी अपना समय ज़रूर दीजिएगा, उन भर्तियों की भी तैयारी आप ज़रूर करते रहें। बाकी आपके मन में कोई भी सवाल हो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को आप सभी प्लीज़ लाइक शेयर कर दिया करें और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब न किया हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। धन्यवाद।